amarpur अस्पताल में विगत दो दिनों से चल रही कोरोना जांच के बाद शहर में दहशत का माहौल व्याप्त हो गया है। बाजार में सन्नाटा पसर गया है। दो दिनों के अंदर हुई कोरोना जांच में 10 पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं। सभी पॉजिटिव मरीजों को एम्बुलेंस के द्वारा banka स्थित लकड़ी कोल आइसोलेशन सेंटर में भेज दिया गया है। बताते चले, शनिवार के दिन amarpur थाने में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक विजय कुमार तिवारी की मौत हो गई थी। हालांकि एक दिन पूर्व सहायक अवर निरीक्षक ने amarpur अस्पताल में कोरोना जांच कराया था, जिसमें रिपोर्ट निगेटिव बताई गई थी। पोस्टमार्टम के दौरान banka में जब दरोगा के शव का सैंपल की जांच की गई तो रिपोर्ट पॉजिटिव आ गया। रिपोर्ट पॉजिटिव आते ही amarpur पुलिस महकमे में दहशत का माहौल व्याप्त हो गया। देखते देखते थाना परिसर में सन्नाटा पसर गया। आम लोगों में रिपोर्ट को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया। आम लोग अपनी अपनी दुकानें बंद करते हुए घर की ओर निकल पड़े। पूरे बाजार में सन्नाटा पसर गया। वहीं कुछ दुकानदार आम लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से अपनी दुकानों के बाहर बैनर लगा दिया। बैनर के जरिए आम लोगों को मास्क पहनने, सोशल डिस्टेंस का पालन करने की अपील की गई। banka जिला के Bounsi थाना क्षेत्र अंतर्गत कहरा बांध के पास रविवार को एक व्यक्ति की गोली मारकर हत्या कर दी गई। मृतक व्यक्ति की पहचान टाउन थाना क्षेत्र के मजलिसपुर गांव निवासी 40 वर्षीय बुल्ला यादव के रूप में हुई है। बता दें, बुल्ला यादव अवैध बालू डंपिंग, शराब तस्करी से लेकर बमबाजी और गोलीबारी की घटना में संलिप्त रहा है। बमबाजी और गोलीबारी को लेकर टाउन थाने में उसके खिलाफ कई मामले भी दर्ज है। बताया जाता है कि एक महीने पहले ही दो गांव मजलिसपुर और नवटोलिया गांव के बीच विवाद में जमकर गोलीबारी और बमबाजी हुई थी, जिसमें नवटोलिया के आधा दर्जन लोग घायल हो गए थे। इस घटना में बुल्ला यादव नामजद अभियुक्त था। वो पुलिस से बचने के लिए Bounsi थाना क्षेत्र के कहरा बांध के पास अपने दोस्त के यहाँ रह रहा था। वहीं मृतक के भाई श्याम बिहारी ने आरोप लगाया है कि साजिश के तहत हत्या की गई है। नवटोलिया गांव के ही शमशेर मियां और इद्रिस मियां सहित कई लोगों पर आरोप लगाया है, जिसमें बताया गया कि कुछ दिनों से बकरी ढूंढने के बहाने कई लोग उसके भाई के यहाँ रहने की रेकी कर रहे थे, जिसके बाद साजिश के तहत उसकी हत्या कर दी गई। Bounsi थाना को इस मामले की सूचना मिलते ही दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। साथ ही banka थाना क्षेत्र की सीमा पड़ने पर banka थाना की पुलिस भी अपने दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंची। फिलहाल पुलिस शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए banka सदर अस्पताल भेज दी है। हालांकि परिजनों की ओर से किसी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज नहीं की गई। परिजनों से प्राप्त आवेदन के आधार पर प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। पुलिस हत्या के कारणों का पता लगाने के साथ पूरे मामले की छानबीन में जुटी हुई है। Rajoun प्रखंड अंतर्गत परगढ़ी पंचायत स्थित धर्मायचक गांव में जमीनी विवाद व पैसे को लेकर आक्रोशित हथियारबंद दबंगों ने गोलीबारी व लाठी डंडा व कुल्हाड़ी से हमला कर करीब एक दर्जन अनुसूचित जाति के लोगों को बुरी तरह से जख्मी कर दिया। दबंगों का इससे भी मन नहीं भरा तो अनुसूचित जाति के घर को आग के हवाले कर दिया, जिससे देखते ही देखते घर जलकर राख हो गया। मिली जानकारी के अनुसार धर्माचा गांव के झुपड़ी यादव ने स्वर्गीय गुड्डू पासवान को इक्यासी हजार रुपये कर्ज पर दिया था, जो कि सूद समेत लौटा दिया गया था। पैसा कर्ज लेने वाले गुड्डू की पूर्व में ही मौत हो चुकी है। इसी का दबंगों ने फायदा उठाते हुए जमीन हड़पने के लिए दोबारा से राशि की बराबर मांग करते रहते थे, जिसको लेकर 24 जुलाई को Rajoun थाने में मामला दर्ज कराया गया था, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होने पर दबंगों ने इसका फायदा उठाते हुए गोलीबारी करते हुए लहूलुहान कर दिया। इस संदर्भ में जख्मी अनुसूचित जाति की रिंकू देवी, उनके ससुर रामधारी पासवान, पूर्व पंचायत समिति सदस्य मुन्नी देवी ने बताया कि जीवन काल में गुड्डू पासवान ने ली गई राशि को लौटा दिया था। गुड्डू पासवान के इस दुनिया में नहीं रहने का मौका का फायदा उठाकर झुपड़ी यादव सूद समेत एक लाख दस हजार रुपये की मांग बराबर करते रहता था। विरोध करने पर रविवार अहले सुबह की लाठी डंडा कुल्हाड़ी आदि से मारपीट करते हुए एक ही परिवार के करीब एक दर्जन लोगों को जख्मी कर दिया। इसी क्रम में दबंगों ने कई राउंड हवाई फायरिंग भी की, जिसमें से एक गोली रामधारी पासवान के दाहिने पैर में लगी, जबकि वहीं लाठी डंडे कुल्हाड़ी से मारपीट करने के क्रम में दबंगों ने मौसमी कुमारी, फूलन देवी, प्रकाश पासवान, रिंकू देवी, मुन्नी देवी को बुरी तरह से जख्मी कर जमीन पर गिरा दिया। साथ ही घर में आग भी लगा दी। घटना की जानकारी मिलते ही Rajoun पुलिस इंस्पेक्टर राजेश कुमार, थानाध्यक्ष रामविचार सिंह दलबल के साथ पहुंचकर सभी जख्मी को पुलिस वाहन से लेकर Rajoun स्वास्थ्य केंद्र लाया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद पीएचसी प्रभारी डॉक्टर ब्रजेश कुमार यादव, डॉक्टर मोहम्मद शाहनवाज ने गोली लगे एक व्यक्ति सहित जख्मी की स्थिति को नाजुक देखते हुए आनन फानन में भागलपुर के मायागंज रेफर कर दिया। वहीं करीब आधे दर्जन जख्मी के स्वजनों को हल्की चोटें लगी है, जिसका उपचार Rajoun स्वास्थ्य केंद्र पर किया गया। इस संदर्भ में पुलिस इंस्पेक्टर राजेश कुमार ने बताया कि घटना में जख्मी लोगों ने धर्माय चकवा मिर्जापुर के झुपड़ी यादव, सुनील यादव, शंभू यादव, कालू यादव एवं गोविंद यादव को घायल परिजनों के बयान पर आरोपित किया गया है। साथ ही कहा कि घटना की हर कोण से जांच की जा रही है, जो भी दोषी होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। banka के Fullidumer प्रखंड क्षेत्र के सादपुर पंचायत अंतर्गत सादपुर प्रखंड स्थित महादेव स्थान में लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत निर्मित प्रखंड के पहले सार्वजनिक सामुदायिक शौचालय का विधिवत उद्घाटन पंचायत की मुखिया निभा कुमारी एवं प्रखंड विकास पदाधिकारी विकास कुमार ने फीता काट कर किया। एक लाख अस्सी हजार रुपये की लागत से बनने वाली योजना से सोलह से अधिक लाभुक लाभ उठा सकेंगे। मौके पर मुखिया ने उपस्थित लाभुकों से सरकार के स्वच्छता अभियान को अपना सक्रिय योगदान देने की अपील की। उन्होंने कहा कि बिना आम लोगों के सहयोग से प्रदेश को स्वच्छ रख पाना संभव नहीं है। उन्होंने कहा, उक्त संपत्ति आपकी है और इसकी सफाई एवं सुरक्षा भी आपको खुद करनी है।
उन्होंने पंचायत के विभिन्न गांवों की जन सरोकार की समस्याओं के निदान करने का भरोसा भी दिया, जबकि बीडीओ ने कहा कि प्रत्येक लाभुक को प्रोत्साहन राशि देकर शौचालय के निर्माण में कई तकनीकी परेशानियां आड़े आ रही है, जबकि सार्वजनिक सामुदायिक शौचालय के निर्माण में आमजनों में स्वच्छता के प्रति जागरूकता अवश्य बढ़ेगी। मौके पर लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत समन्वयक अमरीश कुमार, आवास पर्यवेक्षक अमन श्री, डाटा ऑपरेटर लड्डू कुमार, स्वच्छताग्रही पिंकी देवी, हेमंत कुमार, उत्तरी कोची मुखिया प्रतिनिधि पंकज यादव, पंचायत सचिव मोहम्मद शमसुद्दीन, उप मुखिया बाबूलाल मरांडी, समाज सेवी संजय पंडित, वन समिति अध्यक्ष उपेंद्र यादव, अरुण कुमार यादव, शिवशंकर सिंह, विद्यासागर, पप्पू यादव, विवेकानंद यादव, सिकंदर सिंह, छब्बू यादव समेत दर्जनों उपस्थित थे। banka के Fullidumer में रविवार की संध्या करीब सात बजे पचपन वर्षीय नगरडीह निवासी जवाहर यादव की मौत सड़क दुर्घटना में Sambhuganj इंग्लिश मोड़ मुख्य सड़क पर गोरई मोड़ के पास हो गई। Sambhuganj पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया, जिसके बाद सोमवार सुबह सब गांव पहुंचा। जानकारी के अनुसार मृतक मिर्जापुर से घर पैदल लौटा था। शाम को किसी अज्ञात वाहन से ठोकर लग जाने से घटनास्थल पर ही उसकी मौत हो गई। मृतक की शादी नहीं हुई थी। उसका छोटा भाई प्रकाश यादव है जो घर पर रहता है। एक अन्य भाई पुनसिया स्थित अपने ससुराल में ही रहता है।